नमो नमः। sanskrit nidhi चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम कक्षा सात के लिए निर्धारित संस्कृत पाठ्य पुस्तक sanskrit ratnam का त्रयोदश पाठ पढ़ेंगे, जिसका शीर्षक है lauhpurush sardar vallabhabhai patel। और आज के वीडियो में हम इस पाठ का हिंदी अनुवाद और अभ्यास कार्य दोनों देखेंगे। तो हम आगे बढ़ें उससे पूर्व मैं आपको बता दूं कि यदि आपको इस पुस्तक से संबंधित पिछले पाठों के वीडियो चाहिए तो आप इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक देख सकते हैं और वहाँ एक playlist दी हुई है, उस playlist में इस पुस्तक के पिछले सभी पाठ के वीडियो हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। lauhpurush sardar vallabhabhai patel। Vallabh भाई पटेल महोदयस्य जन्म, वल्लभ भाई पटेल महोदय का जन्म गुजरात प्रदेश प्रदेशस्य गुजरात प्रदेश के नाडियाद ग्रामे नाडियाद गांव में अभवत हुआ। वल्लभ भाई पटेल महोदय का जन्म गुजरात प्रदेश के नाडियाद गांव में हुआ। 1875 तमे ईस्वीय वर्षे 1875 ईस्वी वर्ष में अक्टूबर मासस्य अक्टूबर महीने की इकतीस दिनांके इकतीस तारीख को एकस्मिन् कृषक परिवारे एक कृषक अर्थात किसान परिवारे परिवार में सह उन्होंने जन्म प्राप्तवान प्राप्त किया अर्थात लिया। फिर से देखिए इस पंक्ति को, 1875 ईस्वी वर्ष में अक्टूबर महीने की 31 तारीख को या दिनांक पर एक किसान परिवार में उन्होंने जन्म प्राप्त किया। अस्य पितुः नाम, इनके पितुः पिता का नाम झवेर भाई पटेल, मातुः च नाम, च पहले आ जाएगा और मातुः माता का नाम लोदबाई आसीत था। सह उन्होंने प्रारंभिक शिक्षा प्रारंभिक शिक्षा नाडियाद ग्रामे नाडियाद गांव में एव ही प्राप्तवान प्राप्त की। उन्होंने प्रारंभिक शिक्षा नाडियाद गांव में ही प्राप्त की। यहाँ पर प्राप्तवान में शानच प्रत्यय है, वान जहाँ पर भी होगा वो शानच प्रत्यय, और जो शानच प्रत्यय है उसके जो रूप हैं वो तीनों लिंगों में अलग-अलग होते हैं। स्त्रीलिंग, पुल्लिंग और नपुंसकलिंग में तीनों में अलग-अलग रूप बनते हैं। तो ये प्राप्तवान पुल्लिंग में है। पश्चात उसके बाद ब्रिटेन देशम गत्वा, ब्रिटेन देश को गत्वा जाकर के, गत्वा में गम धातु से त्वा प्रत्यय, तो उसके पश्चात ब्रिटेन देश को जाकर बैरिस्टर इति उपाधिं प्राप्तवान। बैरिस्टर इस प्रकार की उपाधि को प्राप्तवान प्राप्त किया। बैरिस्टर एक उपाधि का नाम है, डिग्री का नाम है। ततः उसके पश्चात आगत्य आकर के स उन्होंने अहमदाबाद नगरे अहमदाबाद नगर में अधिवक्त्री कार्यम, अधिवक्त्री अर्थात अधिवक्ता, अंग्रेजी में जो लॉयर होता है उसे संस्कृत में अधिवक्ता कहा जाता है। तो अधिवक्त्री कार्यम, अधिवक्ता का कार्य प्रारंभम कृतवान, प्रारंभ किया, कृतवान में क्री धातु से शानच प्रत्यय। ततः वहां से आकर के उन्होंने अहमदाबाद नगर में अधिवक्ता का कार्य प्रारंभ किया। तदानीम तब या उस समय, काले उस समय देशः परतंत्रः आसीत्, देश परतंत्र था, परतंत्र अर्थात गुलाम था, उस समय देश गुलाम था। 1917 तमे वर्षे 1917 वर्ष में खेड़ा जनपदे खेड़ा जनपद में अतिवृष्टि कारणात्, अति अर्थात अत्यधिक, वृष्टि बारिश वर्षा, कारणात् कारण से, अत्यधिक वर्षा के कारण से कृषकाः किसान दुखिता आसन, दुखित थे, दुखी थे कि 1917 वर्ष में खेड़ा जनपद में अत्यधिक वर्षा के कारण से किसान दुखी थे। कृषकाणाम कृषकों की या किसानों की कर मुक्ति हेतु, कर मुक्ति के लिए, कर मुक्ति हेतु गांधी महोदयस्य नेतृत्वे, गांधी महोदय के, जो महात्मा गांधी थे उनके लिए है, गांधी महोदय के नेतृत्व नेतृत्व में संचालिते संचालित सत्याग्रह आंदोलने सत्याग्रह आंदोलन में वल्लभ भाई पटेलो अपि वल्लभ भाई पटेल ने भी आत्मानं स्वयं को समर्पितवान समर्पित किया। फिर से देखिए पंक्ति को कि खेड़ा जनपद था, वहां पर अत्यधिक वर्षा हो जाने के कारण से किसानों की जो फसल थी वो नष्ट हो गई थी। तो कृषकों की जो कर मुक्ति थी, उन्हें जो कर देना होता था, उसके लिए सत्याग्रह आंदोलन चल रहा था, तो उसमें वल्लभ भाई ने अपना समर्पण किया था। तो फिर से देखिए पंक्ति को, किसानों की कर मुक्ति हेतु गांधी महोदय के नेतृत्व में संचालित सत्याग्रह आंदोलन में वल्लभ भाई पटेल ने भी आत्मानं स्वयं को समर्पितवान समर्पित किया। एतेन आंदोलनेन इस आंदोलन से सह उन्होंने राजनीतौ प्रविष्टः राजनीति में प्रविष्टः प्रवेश किया। अंततः आखिरकार अंत में कृषकाणाम किसानों की कर मुक्ति अभवत कर मुक्ति हुई।
1928 तमे वर्षे 1928 वर्ष में बारदोली सत्याग्रहस्य बारडोली सत्याग्रह के नेतृत्वं नेतृत्व वल्लभ भाई पटेल कृतवान वल्लभ भाई पटेल ने किया कि जो बारडोली सत्याग्रह हुआ था उसका नेतृत्व वल्लभ भाई पटेल ने किया। फिर से देखिए 1928 वर्ष में बारडोली सत्याग्रह का नेतृत्व वल्लभ भाई पटेल ने किया। अस्य नेतृत्वे, इस नेतृत्व में इदम आंदोलन, यह आंदोलन सफलम अभवत, सफल हुआ कि इनके नेतृत्व में यह आंदोलन सफल हुआ। तस्मात् इससे जनाः लोग पटेल महोदयम, पटेल महोदय को सरदार इति उपाधिना, सरदार इस प्रकार की उपाधि के द्वारा सम्मानितवन्तः, सम्मानित किया कि जो लोग थे उन्होंने इन सब कारणों से उनको sardar vallabhabhai patel को सरदार इस उपाधि से सम्मानित किया। 1931 तमे वर्षे 1931 वर्ष में कराची सत्रे, कराची सत्र में सह वह कांग्रेस समितेः, कांग्रेस समिति के अध्यक्षः नियुक्तः अभवत्, अध्यक्ष नियुक्त हुए। देशस्य स्वतंत्रतायै, देश की स्वतंत्रता के लिए सह वह बहुवारम अनेक बार कारागृहम, कारागृह जेल, तो कारागृह गतवान गए। देश की स्वतंत्रता के लिए वह अनेक बार जेल भी गए। गतवान में गम धातु से शानच प्रत्यय। स्वतंत्रता प्राप्तेः पश्चात, स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात पटेल महोदय, पटेल महोदय ने भारतस्य प्रथमः, भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री, उप प्रधानमंत्री नियुक्तः अभवत्, नियुक्त हुए। स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात पटेल महोदय भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री नियुक्त हुए। सह उन्होंने 550 रियासत, 550 रियासत इति इस प्रकार से रियासत अर्थात गणराज्य, गणराज्यान गणराज्यों को भारते भारत में सम्मेल्य मिला करके, यहाँ पर सम उपसर्ग पूर्वक मिल धातु से ल्यप प्रत्यय है। ल्यप प्रत्यय हमेशा उपसर्ग सहित जो धातुएँ हैं उनमें लगता है और अर्थ देता है करके। तो मिला करके अद्भुतम कार्यम कृतवान, अद्भुत कार्य किया, कृतवान में शानच प्रत्यय। तो उन्होंने 550 रियासत गणराज्यों को भारत में मिला करके अद्भुत कार्य किया। पटेल महोदयस्य, पटेल महोदय की दूरदर्शिता कारणात्, दूरदर्शिता के कारण से भारतस्य भारत के गणराज्यानां गणराज्यों का एकीकरणम एकीकरण जातम हुआ। पटेल महोदय की दूरदर्शिता के कारण से भारत के गणराज्यों का एकीकरण हुआ। 1950 तमे वर्षे 1950 वर्ष में दिसंबर मासस्य दिसंबर महीने की पंद्रह दिनांके पंद्रह दिनांक को मुंबई नगरे मुंबई नगर में अयम महापुरुषः यह महापुरुष दिवंगतः अर्थात इनका स्वर्गवास हो गया। तेन कृतस्य कार्यस्य उनके द्वारा किए गए कार्य कार्य के विषय विषय में जनाः लोग श्रद्धां धारयन्ति, श्रद्धा धारण करते हैं, च गौरवम अनुभवन्ति और गौरव का अनुभव करते हैं। अर्थात उन्होंने जो जो कार्य किए जनता के लिए, उनके प्रति लोग श्रद्धा रखते हैं और गौरव का अनुभव करते हैं। तो ये था इस पाठ का हिंदी अनुवाद। ये है पाठ के अंत में आए हुए कुछ शब्दार्थ। अब देखते हैं अभ्यास कार्य। पहला प्रश्न है, प्रश्नानाम उत्तराणि लिखत, प्रश्नों के उत्तर लिखो। वल्लभ भाई पटेल महोदयस्य जन्म कदा अभवत्? वल्लभ भाई पटेल महोदयस्य जन्म अठारह सौ पिचहत्तर तमे वर्षे अभवत्। वल्लभ भाई पटेल महोदयस्य जन्म कुत्र अभवत्? वल्लभ भाई पटेल महोदयस्य जन्म गुजरात प्रदेशस्य नाडियाद ग्रामे अभवत्। सः बैरिस्टर इति उपाधिं कुतः प्राप्तवान्? सः बैरिस्टर इति उपाधिं ब्रिटेन देशतः प्राप्तवान्। केन आन्दोलनेन सः राजनीतौ प्रविष्टवान्? सत्याग्रह आन्दोलनेन सः राजनीतौ प्रविष्टवान्। सः भारतस्य एकीकरणं कथं कृतवान्? सः भारतस्य 550 रियासत इति गणराज्यान् भारते सम्मेल्य भारतस्य एकीकरणं कृतवान्। अर्थात उन्होंने 550 रियासतों को भारत में मिला करके भारत का एकीकरण किया। अगला प्रश्न है, रिक्त स्थानानि पूरयत। वल्लभ भाई पटेल महोदयस्य पितुः नाम झवेर भाई पटेलः। सः ब्रिटेन देशं गत्वा बैरिस्टर इति उपाधिं प्राप्तवान्। कृषकाणां करमुक्ति हेतोः गांधी महोदयस्य नेतृत्वे सत्याग्रह आन्दोलनम् आसीत्। 1928 तमे वर्षे बारदोली सत्याग्रहस्य नेतृत्वं वल्लभभाई पटेलः कृतवान्। देशस्य स्वतंत्रतायै सः बहुवारं कारागृहं गतवान्। ये आपके पुस्तक के पाठ से ही लिए गए हैं।
अगला प्रश्न है, त्वा ल्यप प्रत्ययो उदाहरण त्रयम लिखत। तो आप कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे त्वा में गत्वा, पठित्वा, हसित्वा, नत्वा, मत्वा, ये त्वा के हो गए, तीन ही उदाहरण लिखने हैं। ल्यप के भी आप लिख सकते हैं, विहस्य, सम्मेल्य, इस प्रकार से आदाय, प्रदाय, इस प्रकार से ये आप विहाय, ये ल्यप के हो जाएंगे। ल्यप जो प्रत्यय होता है वो उपसर्ग सहित धातु के साथ लगता है और त्वा बिना उपसर्ग की धातुओं के साथ लगता है, दोनों का ही अर्थ करके होता है। तो ये आप लिख सकते हैं। एतेषां शब्दानां षष्ठ्यन्तं रूपम लिखत। नीचे कुछ शब्द दिए गए हैं, उनका षष्ठ्यंत अर्थात षष्ठी विभक्ति का रूप लिखना है। जैसे कि रामः रामस्य, प्रदेशः प्रदेशस्य। पर रूप लिखते समय आपको ये ध्यान रखना है कि जो भी शब्द है वो किस लिंग का है, किस वचन का है और किस विभक्ति हमें षष्ठी लगानी है। तो वचन और लिंग का आपको ध्यान रखना है। ग्रामः ग्रामस्य, शिक्षा शिक्षायाः, ये स्त्रीलिंग का रूप है तो शिक्षायाः, वाटिका वाटिकायाः, सम्मेलनम सम्मेलनस्य, कारागृहम कारागृहस्य, पत्नी पत्न्याः। अगला प्रश्न है, एतेषु शब्देषु प्रयुक्तस्य उपसर्गस्य नाम लिखत। नीचे कुछ शब्द दिए गए हैं, उनमें कौन से उपसर्ग हैं उसका आपको नाम लिखना है। निःसरति निर, प्रसरति प्र, उत्पतति उत, सुललितम सु, विहरति वि। तो ये सब इन जो शब्द हैं उनमें ये सब उपसर्ग लगे हुए हैं। विधिलिंग लकारे परिवर्तयत। विधिलिंग लकार में आपको परिवर्तन करना है। नीचे कुछ धातु रूप दिए गए हैं, उनको विधिलिंग में परिवर्तित करना है। वो भूतकाल में है। जैसे भू धातु का ये अभवत जो है वो लंग लकार का रूप है, अर्थात भूतकाल का रूप है, तो इसका विधिलिंग बनेगा भवेत। विधिलिंग लकार हमेशा चाहिए अर्थ में होता है, करना चाहिए इस तरह से, तो भवेत होना चाहिए या हो इस तरह से। अपठत लंग लकार का रूप विधिलिंग में बनेगा पठेत। अपतत पत धातु जो गिरने अर्थ में आती है तो पतेत। अगच्छत गम धातु जो जाने अर्थ में आती है लंग लकार विधिलिंग बनेगा गच्छेत। इसी प्रकार से अपिबत जो लंग लकार का रूप है पीने अर्थ में आती है पा धातु, और पिबेत बनेगा उसका विधिलिंग का रूप। तो ये था इस पाठ का हिंदी अनुवाद और अभ्यास कार्य। यदि आपको पाठ से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए विषय के साथ। जय तु संस्कृतम।